तो हलो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग को पता है कि बिहार बोट ने मोडल सेट को जारी कर दिया है तो फ्रेंड्स आज हम लोग देखेंगे बिहार बोट का मोडल सेट का क्या-क्या पूछा जाता इसमें से सारे के सारे कोश्चन को हम शॉल्व करके बताएंगे तो फ्रेंड आप लोग को WhatsApp फालून लाइन क्लस की तरप से जो इन्फरमेशन हमोते हैं गरूप में डिल । वहां पर जाके आरीइन वुश्या में सकते हैं। बहुत सब्सक्राइन क्वा क्पे ए उसार और उसंट नहीं है, तो बुझा जाता भी हैं, विजिएक्ष को पर ले ते कि बोर्ड एक्जाम में आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो तो फ्रेंड्स आप लोग को जैसा कि पता है कि तीन गंडे 15 मिनिट के आप लोग का एक्जाम होगा चलिए आगे देखते हैं क्या-क्या कोश्चन दिया गया है जैसा कि आप लोग को पता है कि एक्जाम ज जदि आप कुछी का आंसर जानते हैं तो आंसर लिख सकते लेकिन 50 question टोटल कितना question बनाना है 50 question को ही जवाब देना है तो friends यहां पे भी वही बात लिखा हुआ आप लोग पढ़ ले तो चलिए हम question के और चलते हैं और इसका answer जानते है कि क्या होगा और साथ ही हम इसका subjective भी last म solve करने की कोशिस करेंगा और आपको बताएंगे कि किस तरह सिसको solve किया जाता है तो friends देख लिए पहला नमबर यहां पर objective आप लोग के श्कीन पर दिख रहा है अंबेदकर ने भारत की बिरोजगारी का पर्मुखेवं परतेक्ष कारण किसे माना तो friends अंबेदकर जी ने भ सबसक्ता है कमेंट बॉक्स में कि इस से पहले आप लोग वीडियो देखने से पहले ले कितने क्वशन का आउँसर जानते थे दूसरा कोईशन देख लेथे सब भी समाज की ab AMP is Nich All 이oam निए और यहां पर तीसाने नर्म में है वू और शुराय है तो सर्म भिवाजन इसका सही आंसर हो जाए यह नमर और यहां पर तीसा नमर कोईशन देखते हैं तीसा नमर में है हु आर सुद्राज किसकी रचना है तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर हो जाए गया सी भीम राव अंबेद करका 100% आंसर सही आपको हम बताएंगे कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है चलिए यहां पर फोर्थ नमर कोईशन देखते हैं विसके दात कहानी का परमुक पातर कौन है तो फ्रेंड्स फोर्थ नमर का सही आंसर हो जिगा बी सेयन सहाब चलिए फाइव नमर का आंसर देखते हैं जोपरी और महल की लडाई में अकसर कौन जीते हैं तो फ्रेंड्स आपको बता दे जोपरी वाले गरीब होते हैं और महल वाले अमीर होते हैं आप लोग को पता होगा तो जब भी लडाई होगी महल वाले के पास पैसे रहते हैं हर वाले ही जितने हैं इसका सही आंसो यह हो जाएगा चलिए दूसरा नमर कुश्च जो शिक्स नमर कुश्चन दिया है सच्चा भारत कहां बसता है तो सच्चा भारत कहां बसता है तो फ्रेंड्स शिक्स नमर का आपका सही आंसो जिए गौव में सच्चा भारत यह कहां बसता ह गौ में आप लोग को पता हुगा कि सच्छा भारत कहां बसता है गौ में बसता चलिए 7 नमर कुश्चन की और तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना है और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं के लाइक कर लेना है बाद में आप लोग भूल जाते हैं वीडियो को भासन थे इसका से आंसर क्या हो जेगा भासन चलिए 8 नमर का कुश्चन देखते हैं दूसरे के इसारे पर भटकने वाले लोग को क्या कहते हैं तो फ्रेंड्स अपने भासा में बोले तो दूसरे के इसारों पर भटकने वाले लोग को बेकूप बोलते हम लोग बेकूप ही सबस्काना फिर्समुलर्ची के मी मेट मॉलर के पिता का क्या नाम था मैक्समुलर के पिता का क्या नाम था विहलम मुलर्ची पिता क किस उभासा में कषने अनुबाद किया था तो टैनन मद आइए आपका सही आंसर हो जिगा D Max Muller ने, Max Muller ने, चलिए 11 नमर कोश्ण देखते हैं, 11 नमर में है, सुधवाक क्या है, तो friends, यहाँ पर पहला नमर है, वास्प निकल रहा है, दिखेंए वास्प ही गलत लिखा हुआ, सुधवाक होगा, नहीं, यहाँ पे B नमबर में देखिए वास्प निकल रहा है वास्प निकल रहा है तो यह सही है तो इसका सयान सहोज गया B चलिए हम लोग बात कर लेंगे हाँ पे 12 नमबर सरवोत्तम का संदी विच्छेद क्या होगा तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोगों पता है सर वोत्तम क्या आप बोलते हम फिर से एक बार आप रिपीट करजे सर वोत्तम इसका सयान सहोज गया A चलिए हम लोग बात कर लेंगे हाँ पे 13 नमबर कुशन को गुस्सा पीना मुहावरेक अर्थ क्या होता है गुस्सा पीना मतलब किसी को करोध हो जाता है गुस्सा आ जाता है लेकिन अपने आपको दबा लेते हैं उस चीज़ को गुस्से को दबा लेते हैं क्या कहते हैं हम आप लोग के बुक से कोईशन है प्रंप्रा का मुल्यांकन के रचना कार कौन है तो 40 नमर का सयान सोज़गा राम बिलास सर्मा राम बिलास सर्मा चलिए यहां पर देख लेते हैं 50 नमर कोईशन कुछ आउट भी कोईशन पूछे गए जिसका हमांसर आप लोग को बता देंग आप लोग के बुक में नहीं मिलेगा जैसा कि यहां पर है एक पतंग अनंत में किसकी रचना है एक पतंग अनंत में किसकी रचना है असोग वाईपी चलिए हम लोग यहां पर 60 नमर कोईशन देखते हैं असोग वाईपी का जन्म कब हुआ था फ्रेंट्स इसका जो सही आं 241 इस भीम हुआ था 70 नमर कुशन देखते हैं 17 नमर कुशन में मचली सिर्षक पाठ के लिखक कोन है 17 नमर में सही आंस हो जगा C बिनोध कुमार सुकला आप लोग को याद होगा चलिए 18 नमर कुशन देखते हैं अंगुठा दिखाना मोहवडे का अर्थ क्या होता है समय पर दोखा देना बेजती करना चालवाजी करना या बैमानी करना तो फ्रेंट्स इसका सयांस होज़ेगा चालवाजी करना अउठा देखना दिखाना आप लोग पर होगे चापलूसी करना तो यहां पर चालवाजी करना हो जाएगा चले यहां पर हम लोग रहता तो हम इसका आंसर देते पाना लेकिन यहाँ गूप्त मतलब अंदर में रखना कंट सथ को फिरस ग्लब यहां पीर 30 तिर दस है पदमार है तो फ्रेंटीज यह ऐपक्सन नहीं आप चलते हैं आगे कि ऑप्सन देखते हैं क्या दिया हुआ तो फ्रेंट परबत का पर्यावाची सब्सक्रास है वह है वियुत सीडल होता है आगी कोशन देख लेते हैं के 22 नमर कुश्चन लड़का आया था कोन काल है मतलब लड़का आया था कब आया था नहीं आया था तो यह पास्ट हो गया मतलब भूत काल ही हो गया चलिए हम लोग बात के लिए यहाँ पे 23 नमर कुश्चन 24 नमर का जवाब का सही आंसर हो जगा C कर्मधार्ये समासे धनी चले यहाँ पर बात कहल लेते हैं माता पिता कौन सा समासे 25 नमर में है माता पिता कौन सा समासे तो फ्रेंस इसका सही आंसर हो जगा D 22 चले यहाँ पर देख लेते हैं 26 नमर कुशन अनुराग में कौन उपसर्ग है तो 26 नमर का आपका सही आंसर हो जीगा यहाँ पर ए अनुराग में कौन उपसर्ग है तो 26 नमर का आपका सही आंसर हो जीगा यहाँ पर ए अनुराग में कौन अनुराग में कौन उपसर्ग है तो 26 नमर का आपका सही आंसर हो जीगा यहाँ प के पर्थम गुरू थे इसका सयान सोज़ गया बी सिखों के पर्थम गुरू थे तो फ्रेंट्स इसलिए हम जल्दी जल्दी बता रहें कि टाइम बहुत ज्यादा हो जेगा इसलिए आप लोग को जल्दी से जल्दी अब्जेक्टिव बता रहें तो फ्रेंट्स आप लोग का कि रचना है तो 28 नमर का जापका सही आंसोज गज़ा सी गुरू नानक गुरू नानक का था रचना जब पूजी चलिए हम लोग बात कर लेते हैं पे 29 नमर कुष्चन नाखुन क्यों बढ़ते हैं हिंदी का कौन सा विध्या है तो फ्रेंडे इसका सही आंसोज गा लल इतनी बन आप लोग सारे objective को note कर ले हो सके तो नहीं तो वीडियो के एक से दो बाड़ा देखेंगे तो आप लोग को खुद वेखुद समझ में आ जाएंगे और आप हमारे कि प्सक्रिसन में आप लोग को link मिल जाएगा WhatsApp में जरूर जूर जाएं चली हम लोग बात कर लेते हैं यहां पर विरह लीला विरह लीला किसकी रचना है थर्टी नमर का जो सही अमसर हो जिए बी कभीर चले हम लोग बात कर लेते हैं यहां पर घनानंद का जन्म कब हुआ था घनानंद का जन्म कब हुआ था शोलेशो शोलेशो इसविम हुआ था लेकिन अब शोलेशो कितना में हुआ था ये पता नहीं है तो फ्रेंड्स आपको बता दे 1689 इस भी के आसपास 1689 के आसपास हुआ था इसका सयांसर हो जिया डी चले हम लोग बात कर लेंगे यहां पर इसका जो जन्म दिन है लगभग में ही दिया है आपके बुक में भी इसका सही correct answer आपको हम बता रहें। इसका correct answer D ही होगा. कहीं कोई confusion नहीं है. चले हम लोग बात कर लेगे हहाँ पे 32 number question स्वयधी कविता किसे संकलित हे? स्वयधी कविता किसे संकलित हे? प्रेम घन सर्व स्वय चले हम लोग बात कर लेते यहाँ पे 33 number question दही वाली मगम्मा किस भासा से अनुदित कहानी है किस भासा से अनुदित कहानी है तो friends इसका जो सही आंसर हो जेगा 33 नमबर का इसका सही आंसर हो जेगा कंड़ कंड़ भासा से अनुदित है दही वाली मगम्मा चले हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पर 34點 question अस्मीता का अर्थ होता है मना करना अस्मीता का जो अर्थ होता है मना करना होता है आप लोग note कर ले आपके book बगरा में नहीं दिया ये grammar का चीज़ है तो इसका सही answer ही होगा मना करना चलिए हम लोग बात कर लेंगे 35點 निमलिखित में कौन वाक सुद्ध है तो फ्रेंड्स हम बोलते हैं किसी को मैं आपका दर्सन करने आया हूं या मैं आपके दर्सन करने आया हूं यह भी नहीं होगा फ्रेंड्स इसका से आपके दर्सन करने आया हूं चलिए हम बात कर लेंगे हाँ पर थर्टी सिक्स नमर कोईशन संग्या के कितने भेद होते हैं और सब ही बच्चे इसका आंसर जानते हैं संग्या के पांच भेद होते हैं व्यक्ति वाचक जाती वाचक भावा वाचक समूव वाचक और दर्वाचक चलिए हम लोग बात कर लेंगे हाँ पर थर्टी सेवन नमर कोईशन को टॉल्स ट्वाइ कौन थे थर्टी सेवन नमर में हैं टॉल्स ट्वाइ कौन थे इसका सेयान सोच गया है रूसी लेखक थे रूसी लेखक थे याद रखें इस चीज को आपके बुक से नहीं related है, अलग से दिया गया है, चलिए हम लोग बात कहलेंगे 38 नवर गोशन को, नौवत खाने में इवादत, नौवत खाने में इवादत, पाक केंदर में से है, पाक केंदर में से है, तो फ्रेंट 38 नमर का जापका सही आंस होजगा C, बिस्मिल्ला खा चलिए हम लोग बात कर लेंगे हैं पर 39 नमर कुशन बिस्मिल्ला खा का पिरिये वाद यंत्र था सहनाई इसका सही आंस होजगा सहनाई चलिए 40 नमर कुशन को देखते हैं अक्षरों की कहानी किसकी रचना है तो 40 नमर का जापका सही आंस होजगा अनामिका फ्रेंट्स आपका जो इसका सही आंस होजगा अनामिका लेकिन इसका आंसर यहाँ पर कुछ और दिया है यदि आप लोग जानते हैं कुछ और आंसर तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा मुझे पता है इसका जो आंसर है किताब को पढ़ने के बाद आपको पता चलेगा अनामिका ही है तो फ्रेंड्स यदि आपको लगता है इसमें से कोई और आपसन है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगे चलिए हम लोग 41 देख लेते सिक्षा और संस्कृति किसकी रचना है सिक्षा और संस्कृति किसकी रचना है तो friends यहाँ पे आप लोग का जो है सिक्षा और संस्कृति किसकी रचना है वसोक वाजपी और बी मेहर राम बिलास सर्मा लेकिन आगे की option देखते हैं तो friends सिक्षा और संस्क्रिती जो थे finally महत्मा गांधी के थे सिक्षा और संस्क्रिती इसका सयांसर हो जिए C महत्मा गांधी चले हम लोग बात के लेंगे 42 number question 42 number question में दिया हुआ friends बहादूर के लेखक बहादूर को लेखक के घर पर कौन लाया था तो उसके चाचा लाये थे लेखक के चाचा लाये थे अब यहाँ पर 43 number देखा जाए सुजिता का वास्तविक नाम क्या था सुजिता का वास्तविक नाम क्या था तो इसका नाम था दीप सीखा सहی answer गया B चले हम लोग बात कर लएंगे हाँ पर 44 नमर कुश्चन साथ कौवडी होता है कहा के परमुख कताकार है तो फ्रेंज 44 आपका सही answer होता है C. Odisa के Одisa के 7 कौवडी होता है कहा के परमुख कताकार थे तो Odisa के थे मगमा किस सहर में दही बेचा करती थी तो फ्रेंस 45 क मपने को पता होगा बैंगलोड में बैंगलोड में मगमा दही बेचा करती थी चलिए हम लुग बात कर लेंगे यहाँ पुड़वज लक्षमी के लिए कितना खेत छोड़ गये थे पुडवज मतलब होते हैं दादा जी पिता जी जो मतलब गुजर गए उनके पुडवज बुढ़े बुजूर को पुडवज बोले जाते हैं तो फ्रेंड्स आपके कहानी में लक्षमी नाम की थी तो लक्षमी के लिए उसके पुडवज कितना जमीन छोड़ गए थे तो फ्रेंड्स आप लोग याद रखें 46 नमर का सही आंसोज गा एक बिगा कितना एक बिगा तो यहां पर हम लोग बात करेंगे 47 नमर कुश्यन मंगू कब से पागल है मंगू कब से पागल है तो फ्रेंड्स मंगू पागल और गुंगा दोनो था गुंगा और पागल दोनो था तो मंगू कब से पागल और गुंगा था आपको यह बताना है तो उसका जो सही आंसोज गया 47 नमर का एक जन्म से जन्म से ही गुंगा था पागल था दोनो ची था चलिए हम लोग बात कर लेंगे हाँ पे संसार का संदी विचेद क्या होगा संसार का संदी विचेद क्या होगा सं जोडशार संसार इसका संदी विचेद होगा संसार इसका सही आंसो होजगा संसार चलिए हम लोग बात कर लेंगे 49 नमबर कुशन फोटी नाइन नमर कुशन देखा जाए इंद्र का परियावाची सब्द क्या होगा देवराज होगा चलिए हम लोग बात कर लेंगे हाँ पर फिप्टी नमर कुशन वेदना में पड़ते हैं तो वेतना में क्या पढ़ते हैं वो बताना 50 नमर का आपका सेयान सोच गया बे बी अना बे दना अना आ रहा ना बे दना अना चले हम लोग बात के लेंगे हैं पर 51 मनुस कौन सा संग्या है तो मनुस हम जेनरली सभी को बोलते हैं जो भी प्रानी है इनसान है यहां पर सब तो यह एक जाती हो गया फ्रेंड्स यह संग्या का है आप लोग को पता होगा संग्या का जाती वाचक सब्ते हैं जैसे जाती वाचक में आगया माल लिया जाए सिक्छक अब हम लोग सिक्छक बोलते हैं तो सिक्छक में मेल फिमेल सब आ जाते हैं ऐसा नहीं कि फिजिक्स वालाब कीमिश्ट्री वालाटीचर अलग उसका नम तो तो सब सिक्छक को ही बोलते हैं यहां उसी तरह मनुस Kauf नेकों अगर काली है पिली हे जो भी यह तो गाय हिन बोलते हैं या उसके जाती की बात करें तो हम जानवर बोलते हैं तो फ्रेंट्स अलग-अलग तो नहीं बोल सकते हैं अब एक जगे माल ये दूसरा आपको एक्जामपल और देते हैं एक जगे गाय भाय इस बक्री सब बांधा हुआ है तो उस पे वहां पे हम क्या बोलेंगे यहां पे बहुत सारे जानवर बांधे हुए है तो फ्रेंट्स इसका सयांस हो जगा जाती बाद चला असा करते हैं आप लोग अच्छी तरह से समझ गये होंगे चलिए फिप्टी टू परते हैं कितने भेद होते हैं परते हैं कितने भेद होते हैं तो होते हैं परते के कितने वहत होते हैं दो होते हैं चलिए 53 नमर कुएशन गुरू नानक की भेट किस मुगल बादसास हुआ था बाबर से चलिए 54 नमर कुएशन मचली सिर्षक पाठ साहित कौन विद्दा है मचली सिल्षक पार्ट साहित की कौन विद्धा है तो फ्रेंट्स 54 नमर का सही आन सोज गया B कहानी तो फ्रेंट्स हम लोग बात करेंगे हाँ पे 55 नमर कुशन जो कि बहुत इंपोर्टेंट है और आप लोग को भी जानना चाहिए यहाँ पे गहरा है हम बार बार नाखुन क्यों काड़ते हैं स्वक्ष रहने के लिए काड़ते हैं और कुछ लोग तो ऐसे नाखुन बढ़ाक रखते हैं उसे फैसन बना लिए हैं आज काल बहुत सारे वच्ची की बात करते हैं हम आज काल नाखुन बनाना फैसन हो गया है तो friends लेकिन नाखुन जो हम बार बार काटते हैं किस वज़े से काटते हैं हम लोग student हैं तो student नाखुन बार बार किस वज़े से काटते हैं क्योंकि student को ही पता रहता है कि नाखुन से भीमारी होते हैं इसलिए हम नाखुन को काटते हैं तेक दिम कुरेक्ट हो गया चलिए हम लोग बात कर लेते हैं 56 नमर कुशन देखिए आपको ऑप्सन भी मिलदा सी का सुन्दरता के लिए तो इसा नहीं के गलती साप लोग सुन्दरता के लिए बढ़ा सकते हैं या मजबूरी से उसा कुछ नहीं है आप लोग को होगा सुष् चलिए हम लोग बात कर लेंगे यहां पर पठित पार्ट मतलब पढ़ा हुआ पार्ट के अधार पे बतलाएं की मोटर कार का खत्रा किस से हो सकता है तो इसका सयान सोजगा खोखा से चलिए यहां पर हम लोग बात कर लेंगे 58 नमर कुशन 60 को सॉल्व करना है भाई चारे का दूसरा नाम क्या है भाई चारे का दूसरा नाम क्या है तो फ्रेंड्स भाई चारा मतलब होता है एक दूसरे का सहीयोग करना भाई बंदू बनके रहना तो यहां पर सहीयोग हो जाएगा डी नमर ऑप्सन सही है चलिए 59 नमर कुशन देख लेते हैं भारत का सार्वदिक अ सब्सक्राइब करना और अपने दोस्त को साथ जरूर करना दोस्त विडियो को जलदा जदा बहुत जल्दी उपलब्द कराने वाले हैं तो अब हम लोग बात थोड़ा सा कर लेंगे यहां पे खंड बी का बात क्या-क्या पूछा जाता है तो फ्रेंड्स आप लोग को जो पहला नंबर कुश्चन दिया रहेगा कि गदांसों को किसी एक गदांस को पढ़कर नीचे दि प्तर देने के लिए तो फ्रेंड्स चल लिए देख लेते हैं तो फ्रेंड्स यहां पे आप लोग को कुछ कहानी दिरा रहेगा इस सारी कहानी को आप लोग को पढ़ लेना एक मिनट दो मिनट जो भी टायम लगेगा उसको पढ़ लेना है उसके बाद यहां पे आपको कु पूछा जबाब देना चलिए हम दूसाषा नंबर देख लेते हैं दूसा नंबर में já पूछा जाता तो फ्रेंड को साद है और यहां पर बात करेंगे तीसा नंबर पैर नीचे कोशन में वही दिया था कहानी ही उसी को पढ़के आंसर देना है नीचे कोशन दिया रहेगा तीशा नमबर में हैं निम्लिखित में सी किसी एक विसे पे संकेत बिंदों का अधार पर लगभग दो सो से तिन सो सब्द में निबंद लिखना तो फ्रेंड्स आप लोग को यहां पे कुछ मिल जाता है किसा भारतिय किसान उसके वारे माप लोग को निबंद लिखना है कि कैसे रहते हैं क्या खेती करते हैं कैसे आनाज को जाते हैं और किस तरह से फसल को तयार करते हैं उसका पालन पोशन किस तरह से क्या जाता ये सारी की सारी चीज भूमी का अस्थिती आवे सकता क्या क्या होता है आर्थिक सहयोग क्या होना चीए और निसकर्स क्या निकलता है लास्ट में तो वो सारी तो आप लोगों पता होगा कि हमारी भारती किसान को बहुत ही जो कष्ट होते ह आप लोग को तो पता हुई होगा चलिए यहां पे बिग्यान चमतकार बगेरा सब आप लोग एक निवन जरूर लिखेगा दस मार्क्स का आता है लेकिन आप लोग को जरूर से जरूर लिखना होगा लिखिएगा तभी नमर मिलेगा कम से कम आप लोग 200 वर्ड में भी कुछ जो भी आता है आप लोग के मन में जरूर लिखें तो चलिए फोर्थ नमर कोईशन आपको बताते फोर्थ नमर का जो कोईशन रहेगा आप लोग का 5 मार्क्स का रहेगा यहां पर लोग देख सकते हैं कर अपने परधाना चारिये पास कि आप लोग एक 2 दिनों की छुटी क क्या साधी है वहां पर मुझे जाना है अगर अगर जो भी आप लोग जानते हो सारी चीज़ लिखते ना है तो आप लोग को 5 माक्स अराम से मिल सकता है यह रहा आप सारा चीज़ देख सकते हैं यहां पर क्या क्या पूछा गया तब 6 नमर आपको बता दे कहरा 6 नमर में निमली खित में किसी एक प्रसन का उत्तर जीज़े सब्द सीमा सो लगभग होना चीज़े सो सब्दों में बिर्जु महराज की जीवन में अपने दुखत समय आई और उस सब्सक्राइब कर लिजिए और नोटिसन बिलको वन कर लिजिए ताकि आपको कहीं भी कोई प्रब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहें तो फ्रेंड्स चलिए आपको बता दे एक और जरूरी बात कि इस चैनल पर आप लोग को टॉपिक वाइट टॉपिक ऑब्जेक्टिव भी दिया जा रहा है तो आप लोग हमारे प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है सारा का सारा अबजेक्टिव आप लोग को चेप्टर 22 मिल रहा है तो फ्रेंड्स वहाँ पर जाके आप लोग भीउ कर सकते हैं उनको देख सकते हैं तो फ्रेंड्स आज के वीडियो आसा करता हूँ कि आप लोग पूर्णू पर समझ गए होंगे और कोमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगे तो हम अहला वीडियो बहुत ज़लत ही लाइंगे तो छैनल को सबस्क्राइब करना और दोस्तों को साथ सेर करना है वीडियो को लाइक जरू करना है आप लोग लाइक करने में बहुत लाइक जरू करना है तब तक के लिए मिलते एक लिए वीडियो को लेकर जाय हिंद जाय